प्रेज the Lord. सबको जय मसीह की। मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ आज की सुबह दिखाने के लिए। एक और दिन परमेश्वर ने हमारे जीवन में जोड़ दिया, हम परमेश्वर को कोटि कोटि धन्यवाद दें। एक नया संदेश लेकर मैं आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और आज हम मृत्यु के बारे में बातचीत करेंगे कि मृत्यु के बाद हमारे साथ क्या होने वाला है, क्या कर सकते हैं हम, क्या नहीं कर सकते। तो छोटा सा मैसेज है, ध्यान से सुनिएगा और <clears throat> इसे शेयर भी कीजिएगा। मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है, थोड़ी आवाज़ में थोड़ा फ़र्क होगा, लेकिन संदेश आपके पास सही पहुंचेगा। आप सिर्फ संदेश पर ध्यान दीजिएगा। Praise the Lord. और आज का जो ट्रू पर्स में जो सवाल है वह है कि जब परमेश्वर ने मूसा को और हारून को मिस्र में भेजा था इजरायलियों को छुड़ाने के लिए, तब उनकी एज क्या थी, उनकी आयु क्या थी, कितने वर्ष के थे वो दोनों? अगर आप जानते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक को क्लिक कीजिए और जान लीजिए पंद्रह सेकंड में दोनों की उम्र क्या थी। मैं आपका दोस्त Pastor Raj Massey एक नया संदेश लेकर आपके सम्मुख उपस्थित हूँ और गुजारिश करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे और नया वीडियो आपके पास बिना व्यवधान के पास पहुँच जाए। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि लाइक ज़रूर कीजिएगा इस वीडियो को, क्योंकि जितना आप लाइक करेंगे उतने लोगों के पास ये वीडियो जाएगी और परमेश्वर का संदेश जगह जगह पहुंचेगा और आप मेरी इस मुहिम में शामिल हो जाएंगे। जिद है सच को फैलाने की। Praise the Lord. तो आइए आज के इस वचन को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक बार फिर से गुजारिश करता हूं कि बहनें हैं, आप इनसे प्रार्थना करवा सकते हैं। कोई सी भी समस्या हो, कोई सी बीमारी हो, इनसे प्रार्थना करवाइए, परमेश्वर आपके जीवन में बड़ा काम करेंगे। एक छोटी सी प्रार्थना करके आज के वचन को मैं शुरू करूंगा। प्रभु जी, मैं धन्यवाद देता हूँ आज के सुंदर समय के लिए तूने दिया है। प्रभु जी, आज के वचन को शेयर करने मेरी मदद सहायता कर, मेरे होठों को, मेरे दिलो दिमाग को छूकर ब्लेस कर। मेरी आत्मा, मेरा शरीर तेरे ही कब्जे में रहे प्रभु, ताकि बोलने वाला मनुष्य नहीं बल्कि तेरा आत्मा हो। जो भी गूढ़ भेद की बातें आज के इस वचन में छिपी है वो हम पे प्रकट करना। जितने भी लोग इस वचन को देख रहे हैं, सुन रहे हैं, उन सब पर मैं तेरी आशीष बोलता हूँ। हर एक को आशीषित कर, हर एक की रोग, बीमारी, चिंता, परेशानी को अपने सामर्थ्य नाम के द्वारा दूर कर दे। जिनके घरों में प्रभु जी लड़ाई झगड़े हैं, तफरके हैं, मनमुटाव हैं, वो भी दूर कर प्रभु जी प्रभु जी। और प्रभु जी जिन घरों में नशा है प्रभु जी, कर्जे हैं, बेरोजगारी है, बांझपन है, वो भी दूर कर प्रभु। अपने बच्चों के जीवन में खुशहाली दे, आनंद दे, प्रेम दे, धीरज दे, कृपा दे, भलाई दे, विश्वास दे, नम्रता दे, संयम दे प्रभु जी। परम पिता परमेश्वर अपने बच्चों को आशीषित कर ताकि प्रभु जी वो तेरी महिमा कर सके, तेरे नाम को ऊंचा उठा सके। धन्यवाद देता हूँ प्रभु, तूने मेरी प्रार्थना को सुन लिया। यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन।
<clears throat> तो आइए आज के इस संदेश को शुरू करेंगे। संदेश है कि मृत्यु के बाद का क्या कहानी है, मृत्यु के बाद हमारे साथ क्या हो सकता है। तो सबसे पहले हम मृत्यु के बारे में जानेंगे कि मृत्यु आई कहाँ से। हम देखते हैं कि <clears throat> परमेश्वर ने अदन की वाटिका में जब आदम और हव्वा को रखा तो वहाँ पर परमेश्वर ने एक आज्ञा दी कि वाटिका के जितने भी पेड़ हैं उनके फल तुम खा सकते हो, किंतु जो पेड़ बीच में है उसका फल तुम कभी ना खाना, क्योंकि जिस दिन तुम उसे खाओगे उसी दिन तुम मर जाओगे। ये पहली बार बाइबल में शब्द आया है मर जाना। हम उसे देख सकते हैं उत्पत्ति <clears throat> दो अध्याय और उसके सोलह और सत्रह पद में लिखा है, तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी कि तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, पर भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी ना खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाए उसी दिन अवश्य मर जाएगा। उत्पत्ति दो अध्याय सत्रह आयत में मर जाने का जिक्र है, और वो भी किसके मुंह से? परमेश्वर के मुंह से। यही वो शब्द हैं जो हमें जीवन देते हैं। यीशु मसीह ने शैतान से कहा था ना <clears throat> कि मनुष्य केवल रोटी ही से नहीं, परंतु हर एक उस वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है जीवित रहेगा। ये परमेश्वर की आज्ञा अगर हम माने तो हम कभी भी पाप में नहीं गिरेंगे, क्योंकि परमेश्वर की आज्ञा को उल्लंघन करना ही पाप है। ये आज्ञा परमेश्वर ने दी और आदम और हव्वा ने क्या किया, इस आज्ञा का उल्लंघन किया और वो पाप में फंस गए। उन्होंने फल को खा लिया, पाप आया, श्राप आया और मृत्यु आई। यहां से मृत्यु ने मनुष्य के जीवन में एक जगह बना ली। अब मनुष्य को मृत्यु से मिलना ही पड़ेगा और ये इतनी सामर्थ्य है। इसके विषय में सुलेमान ने लिखा है श्रेष्ठ गीत में, अगर हम पढ़ें आठ अध्याय और उसका छह पद लिखा है कि मुझे नगीने की नाई अपने हृदय में लगा रख और ताबीज की नाई अपने बाहाँ पर रख, क्योंकि प्रेम मृत्यु के तुल्य सामर्थ्य है। प्रेम और मृत्यु ये दोनों सामर्थ्य हैं। मृत्यु जिसके पास भी आती है उसको लेकर चली जाती है, और हम जिससे प्रेम करते हैं उसके लिए कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। परमेश्वर से हम इसका सबक ले सकते हैं, यीशु मसीह से सीख सकते हैं कि यीशु मसीह ने हमसे प्रेम किया और अपने आप को दे दिया। Praise the Lord.
तो <clears throat> हम देखते हैं कि मृत्यु ने वहाँ से हमारे जीवन में प्रवेश कर लिया और बढ़ते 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 मृत्यु आज यहाँ तक पहुँच चुकी है। और हम देखते हैं कि दाऊद ने इस विषय में क्या कहा है। भजन संहिता तीस अध्याय और उसका नौ पद। देखिए, ये बहुत ज़रूरी वचन है, इसको ध्यान से सुनिएगा। यहाँ लिखा है कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा, यानी कि जब मैं मर जाऊंगा, तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। ये बात, ये विचार हर एक विश्वासी के मन में होना चाहिए। मरने के बाद हम क्या कर सकते हैं? कुछ भी नहीं। जीते जी हम सब कुछ कर सकते हैं। देखिए लिखा है, जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकती है? क्या वो तेरी सच्चाई का प्रचार कर सकती है? ये तो शरीर तो मिट्टी है ना। परमेश्वर ने जब श्राप दिया आदम को, कहा कि मिट्टी है जो मिट्टी में मिल जाएगी। हम सभोपदेशक बारह के सात पद में पढ़ते हैं कि मिट्टी जियो की तो मिट्टी मिल जाएगी और आत्मा जिसे परमेश्वर ने दिया है वो परमेश्वर के पास लौट जाएगी। तो यहाँ पर राजा दाऊद लिखता है कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। ये बात सोचने की है, हमें भी सोचना चाहिए, हमें भी कहना चाहिए परमेश्वर के प्रभु जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मुझसे क्या लाभ होगा। मुझे तो तूने इसीलिए बनाया कि मैं तेरा गुणानुवाद करूं। और हम किसका गुणानुवाद करते हैं? हम संसारिक लोगों का गुणानुवाद करते हैं, हम नेताओं का गुणानुवाद करते हैं, हम फिल्म एक्टरों का गुणानुवाद करते हैं, हम जो खिलाड़ी हैं उनका गुणानुवाद करते हैं, सेलिब्रिटी का गुण, गुण, गुणानुवाद करते हैं, हम उनकी वाहवाही करते हैं और <clears throat> उनके अनुयायी बन के उनके पीछे चलते हैं और उनके फ़ोटोज़ तक घर में रखते हैं, अपने पर्स में रखते हैं और उनके ऐसे दीवाने हो जाते हैं कि उनके विषय में हम किसी से सुन भी नहीं सकते। जबकि हमें करना क्या है? हमें परमेश्वर का गुणानुवाद करना है। यशायाह तैंतालीस अध्याय उसके इक्कीस पद में लिखा है कि इस प्रजा को मैंने अपने लिए बनाया है ताकि ये मेरा गुणानुवाद करे। तो हम उसका तो गुणानुवाद कर नहीं रहे, हम संसारिक लोगों का गुणानुवाद कर रहे हैं। तो दाऊद यहाँ पे कहता है कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। ये जो लहू और देह है, लहू और मांस, जो लहू और मांस की तो है ये देह, इससे क्या लाभ होगा? अभी है लाभ। अगर अभी हम जीवित हैं तो अभी हम परमेश्वर की महिमा करें, अभी हम परमेश्वर की स्तुति करें, अभी हम परमेश्वर की आराधना करें, अभी हम परमेश्वर से बातचीत करें, अभी हम परमेश्वर के वचन को पढ़ें, परमेश्वर के लोगों की संगति में रहें और लोगों के लिए प्रार्थना करें। यही तो आत्मिक जीवन है, यही आत्मिक जीवन है। और देखिए, मृत्यु दो प्रकार की है। एक है जो हमारा शरीर खत्म हो जाता है और एक होती है वो मृत्यु जब हम बपतिस्मा लेते हैं, हमारा शारीरिक जो जीवन होता है वो मर जाता है, हम आत्मिक जीवन जी जीना शुरू करते हैं। यानी कि एक नया जन्म, एक नया एक नया रास्ता हमको मिलता है बपतिस्मा लेने के बाद। तो यहाँ पर लिखा है कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। ये तो सोचने वाली बात है। दाऊद ने बहुत अच्छी बात कही कि उसके बाद तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता, ये तो मुझे अभी करना चाहिए। अभी मैं किस काम में लगा हूँ, अभी मैं किस दौड़ में शामिल हूँ, अभी मैं पैसे के पीछे भाग रहा हूँ, अभी मैं अपनी सेलिब्रिटीज़ के पीछे भाग रहा हूँ, मैं लड़कियों के पीछे भाग रहा हूँ, मैं लड़कों के पीछे भाग रहा हूँ, मैं व्यभिचार के पीछे भाग रहा हूँ, मैं नशे के पीछे भाग रहा हूँ, मैं धन के पीछे भाग रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ मैं? ये सोचने वाली बात है, ये सोचने वाली बात है। ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है, आज है हम, कल नहीं होंगे। वचन में लिखा है कि तुम्हारा जीवन है ही क्या, मानो भाप समान, अभी है थोड़ी देर में लोप हो जाएगी, ना कल का पता ना पल का पता। इसीलिए अभी हमारे पास समय है कि हम परमेश्वर को अपना जीवन दे दें, क्योंकि मृत्यु, मृत्यु जो है वो कभी भी हमें अपनी आगोश में ले सकती है। जीवित रहने के लिए हमें आत्मिक जीवन को जीने की ज़रूरत है। दाऊद यह कहता है कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा, क्या मिट्टी तेरा धन्यवाद कर सकती है? ये सोचने वाली बात है। <clears throat> ये सोचने वाली बात है दोस्तों कि जब हम मर जाएंगे तब हम परमेश्वर का धन्यवाद कर ही नहीं सकते। जब हमने जीते जी नहीं किया तो मरने के बाद कैसे करेंगे? जब हम जी रहे हैं तो अभी क्यों ना आज हम उसकी स्तुति आराधना शुरू कर दें। भजन संहिता 115 अध्याय के 17 पद में देखिए क्या लिखा है राजा दाऊद ने। लिखा है, मृतक जितने चुपचाप पड़े हैं वे तो याह की स्तुति नहीं कर सकते। जो मर गए हैं वो परमेश्वर की स्तुति नहीं कर सकते। तो हम तो जीवित हैं, हम बोल रहे हैं, हम सांस ले रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम सुन रहे हैं, हमारे हाथ काम कर रहे हैं, हमारे पैर काम कर रहे हैं, हम बिल्कुल सही सलामत हैं। तो फिर हम उस परमेश्वर की स्तुति क्यों ना करें जिसने हमें बिल्कुल सही सलामत रखा है। लिखा है कि मृतक जितने चुपचाप पड़े हैं वे तो यह की स्तुति नहीं कर सकते, नहीं कर सकते। तो अभी हमारे पास समय है कि हम आज ही से परमेश्वर की आराधना स्तुति शुरू करें, परमेश्वर को समय देना शुरू करें। रोमियो की पत्री में देखते हैं एक वचन, उसके बाद मैं समाप्त करूंगा। 12 अध्याय पहले पद से मैं पढ़ूंगा। यहाँ लिखा है, इसलिए हे भाइयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरण दिलाकर विनती करता हूँ कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चढ़ा दो। इसे कहते हैं बपतिस्मा। बलिदान कर दिया अपने आप को और एक नया जीवन हमने ले लिया। और लिखा यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है, ये हमारी आत्मिक सेवा है।
इस संसार के सदृश से ना बनो, परंतु तुम्हारी बुद्धि के नए हो जाने से तुम्हारा चाल चलन बदलता जाए, जिससे तुम परमेश्वर की भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभव से मालूम करते रहो। तो हमारे पास समय है अभी, कभी अभी कुछ नहीं बिगड़ा है, हम अभी भी अपने आप को बदल सकते हैं। कहीं ऐसा ना हो कि हमें दाऊद की तरह कहना पड़े कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। हमें दाऊद की तरह इस बात पर विचार करना चाहिए कि जब मैं कब्र में चला जाऊंगा तब मेरे लहू से क्या लाभ होगा। हमें दाऊद की तरह इस बात पर गौर करना चाहिए कि मृतक जितने चुपचाप पड़े हैं वो परमेश्वर की स्तुति नहीं कर सकते, लेकिन मेरे अंदर तो जीवन है, मेरा दिल धड़कता है, मैं सांस लेता हूँ, मैं बोलता हूँ, मैं चलता हूँ, मैं सुनता हूँ, मैं देखता हूँ, तो मैं क्या परमेश्वर की स्तुति ना करूँ जिसने मुझे बनाया है और इसलिए बनाया है कि मैं उसका गुणानुवाद करूँ। Praise the Lord. दोस्तों, अभी हमारे पास समय है, इससे पहले कि मृत्यु आए हम परमेश्वर को उसका समय देना शुरू करें। Praise the Lord. परमेश्वर इन वचनों के द्वारा हम सबको आशीष दे। अगर आपके इस वचन में कुछ बात समझ में आई है तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा, लोगों तक पहुंचाइए ताकि ये सच्चाई लोग जान सकें कि मरने के बाद हम परमेश्वर की महिमा नहीं कर सकते। जीते जी जितना करेंगे उतना कम है। Praise the Lord. आज इस वचन को शेयर कीजिए और लोगों तक पहुंचाइए। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, यदि अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अब यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबाइए ताकि नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे और नया वीडियो बिना व्यवधान के आपके पास पहुंच जाए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में आकर मुझसे ज़रूर बातचीत कीजिए। ट्रू पल्स में आज का सवाल है कि परमेश्वर ने जब मूसा और हारून को मिस्र में भेजा था इजरायली को छुड़ाने, तब उनकी एज, उनकी आयु क्या थी? डिस्क्रिप्शन में जाइए, लिंक को क्लिक कीजिए और 15 सेकंड में जान लीजिए उनकी एज क्या थी। Praise the Lord. इन बहनों से प्रार्थना करवाते रहिए, ये आपके लिए हमेशा तैयार है। मेरे साथ मेरी मुहिम में शामिल हो जाइए, जिद है सच को फैलाने की। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए संदेश के साथ एक नया वीडियो लेकर। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, लेकिन अपना और अपनों का ख्याल रखिए और परमेश्वर की महिमा करते रहिए। Praise the Lord.